पिछली वीडियो में हम आपके टॉप 25 क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर चुके थे। आपके अर्धवार्षिक परीक्षा के सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके बहुत सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो चुके थे, है ना। ये सारे क्वेश्चन हम देख चुके हैं पिछली वीडियो में। जिन भी छात्रों ने नहीं देखा है वो इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर से वो वीडियो देख लें ताकि आपके सारे के सारे क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो जाएँ। देखिए तो हम यहाँ तक कंप्लीट कर चुके थे, आपके यहाँ से स्टार्ट होने हैं ना, छब्बीसवें नंबर के क्वेश्चन से, है ना। तो उतने सारे क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें बताए हैं मैंने, सारे के सारे तैयार कर लीजिएगा, वीडियो जा करके देख लेंगे। आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रो हाइड्रोकार्बन क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। चार नंबर का चैप्टर है आपका जो कार्बन वाला, उससे ये क्वेश्चन है। हाइड्रोकार्बन ऐसे कार्बन के यौगिक जो कार्बन एवं हाइड्रोजन से मिलकर बने होते हैं ना, हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर, हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बने हैं तो हाइड्रोकार्बन, उसका नाम ही है हाइड्रोकार्बन, है ना। जो हाइड्रो और कार्बन, कार्बन और हाइड्रो से मिलकर बने हैं, दोनों का समाहन है, उसका नाम है हाइड्रोकार्बन, है ना। तो वो हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं ना, कार्बनिक यौगिक होते हैं और इन दोनों से मिलकर उसी में उसका उत्तर लिखा हुआ है, है ना। उदाहरण याद रखेंगे बस आप, मीथेन, ईथेन, प्रोपेन इत्यादि, है ना। इसके बाद देख सकते हैं साबुन और अपमार्जक में अंतर लिखिए। प्रमुख अंतर क्या रहेंगे साबुन और अपमार्जक में? वो साबुन क्या होते हैं, उच्च अणुभार वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम व पोटेशियम लवण होते हैं। रासायनिक रूप में अपमार्जक लंबी श्रृंखला वाली एल्किल तथा एरिल सल्फोनिक अम्ल के सोडियम लवण होते हैं। जरूर याद रखिएगा, पाँच अंक का पूछा जाएगा, यदि पाँच में नहीं तो तीन, है ना, चार अंतर जरूर से याद रखिएगा, इसमें तीन ही मैं आपको बता पा रहा हूँ, है ना, ये याद रखिएगा। लास्ट आपका ये अंतर दिया गया, साबुन से कठोर जल में कपड़े साफ नहीं धुलते हैं, ये मृदु जल व कठोर जल दोनों में उपयोग कर सकते हैं ना, क्योंकि मृदु जल में साबुन से ठीक तरह से कपड़े धुल जाते हैं। उसके बाद देख सकते हैं अपर रूपता किसे कहते हैं, कार्बन के दो अपर रूपों के नाम एवं उपयोग लिखिए। अपर रूपता की बात कर रहा है, ये कार्बन वाले चैप्टर से ही क्वेश्चन है। जब एक ही तत्व कई रूपों में मिलता है, अपर है ना, एक से अधिक अपर, एक ही तत्व कई रूपों में मिले तो वहाँ पे क्या होता है, तत्वों, इस तत्वों के इस गुण को अपर रूपता कहते हैं ना। एक से अधिक रूपों में जब कोई तत्व मिलता है, एक से कई रूपों में, तब अधिक तत्वों, अधिक रूपों में कोई तत्व मिलता है, उसके इस गुण को ही अपररूपता कहते हैं। और इसके विभिन्न रूपों को उस तत्व का धन संरचना अपर अपरूप कहते हैं इनके। देखिए इतना ही याद रखिएगा बस, है ना, इतना बस, क्योंकि आपको मेनली मेनली याद रखना है, ज़्यादा नहीं। कार्बन के अपरूप क्या है, हीरा, ग्रेफाइट, कोयला, चारकोल, काजल इत्यादि, ये याद रखिएगा कार्बन के अपरूप, है ना।
हीरा, ग्रेफाइट, कोयला। इसके बाद देख सकते हैं स्वपरागण एवं परपरागण में अंतर। तो स्वपरागण एवं परपरागण में क्या अंतर है लिखिए, है ना। स्वपरागण एक, पर, एक तरफ परपरागण। तो यह क्रिया केवल द्विलिंगी पुष्पों में होती है। यह क्रिया दोनों एक लिंगी एवं द्विलिंगी दोनों में होती है ना। स्व मतलब स्वयं, है ना। पुष्प ही पुष्प रंगहीन गंधहीन होते हैं, इसके जो रंगहीन होते हैं, इसके पुष्प रंगीन होते हैं और सुगंधित होते हैं, है ना। इसके बाद देख सकते हैं अगला अंतर दिया गया है, इस क्रिया में एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प के वर्तिका अग्र पर देते हैं। स्व मैंने बताया ना, स्व मतलब उसी के उसी पे कर रहे हैं। इसमें क्या होता है, इसमें पर यानी कि पराया दूसरे के पे जा रहे हैं। इस क्रिया में एक पुष्प के परागकण उसी जाति के, जात तो वही है लेकिन दूसरे के पे जा रहे हैं, है ना, उसी जाति के पुष्प के वर्तिका अग्र पर, अन्य पुष्प के वर्तिका अग्र पर, है ना, गिरते हैं। इसके बाद देख सकते हैं प्लेसेंटा के कोई कार्य लिखे, दो, कोई दो कार्य लिखे, है ना, जरूर से याद रखेंगे। आठवें नंबर के चैप्टर से क्वेश्चन है आपका, प्लेसेंटा एक गर्भवती माँ में उपस्थित होता है। प्लेसेंटा के द्वारा भ्रूण को आवश्यक भोजन, जल एवं वायु आदि, ऑक्सीजन जो हो, चाहिए होती है जो भी भ्रूण को, वो यहाँ पे पहुँचाई जाती है, उपलब्ध होते हैं ना। भ्रूण के अपशिष्ट पदार्थ इसी के द्वारा माँ के शरीर में प्रवेश करते हैं, वहाँ से उत्सर्जित उत्सर्जन द्वारा बाहर निकल जाते हैं, है ना। तो ये माँ और गर्भ में पल रहे शिशु के बीच, यहाँ पर भ्रूण के बीच, है ना, उनके बीच एक नली होती है जिसे कि अपरा या प्लेसेंटा कहा जाता है, है ना। उसके माध्यम से क्या होता है, भ्रूण का पोषण होता है, भ्रूण तक ऑक्सीजन जाती है, भ्रूण तक भोजन जाता है, है ना। भ्रूण का जो है अपशिष्ट पदार्थ होता है वो उसी के द्वारा माँ में वापस आकर के उत्सर्जन की क्रिया द्वारा बाहर जाता है। तो ये इसके कार्य होते हैं कुछ। इसके बाद देख सकते हैं लैंगिक तथा अलैंगिक जनन में अंतर बताइए। Very very most important question है आपका, इसी चैप्टर से है। लैंगिक और अलैंगिक चार अंक के रूप में तैयार करेंगे इसे। इस क्रिया में नर एवं मादा दोनों की आवश्यकता होती है, लैंगिक जनन है ना। इस क्रिया में नर और मादा दोनों की आवश्यकता नहीं होती है ना, कोई एक, है ना। इस प्रकार का जनन उच्च श्रेणी के जीवों में पाया जाता है, है ना। यह निम्न श्रेणी के जीवों में पाया जाता है, जैसे कि मनुष्यों में, है ना, इसका उदाहरण है मनुष्य। इसके बाद देख सकते हैं लैंगिक जनन निषेचन क्रिया के बाद जीवन बनाना बना आरंभ करता है। अलैंगिक जीवन में निषेचन क्रिया नहीं होती है ना। इस जनन द्वारा उत्पन्न संतान में नए गुण विकसित होते हैं, क्योंकि यह उच्च श्रेणी के जीवों में पाया जाता है ना। तो इसमें दो अलग अलग जीवों का जो है नर एवं मादा का यहाँ पे संलयन होता है, तो यहाँ पे नए नए गुण जो है उत्पन्न होते हैं, है ना। इस जनन द्वारा उत्पन्न संतान में नए गुण उत्पन्न ही नहीं हो सकते, है ना। इसके बाद देखेंगे पुष्प का अनुदैर्ध्य, पुष्प के अनुदैर्ध्य काट का यहाँ पे आपको चित्र बनाना है। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। जब मैं क्लास टेंथ में था तो ये बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। देखिए पाँच अंक में पूछा गया था, बस इतना सा आपको याद रखना है, ये आपको डायग्राम सीख लेना है बनाना, है ना। ये पुष्प का डायग्राम है, इसमें क्या क्या बना हुआ है देखिए अंदर ये आपको यहाँ पे वर्तिकाग्र दिख रहा होगा, है ना। वर्तिका पुष्प के मतलब पूरे पार्ट लिखे हुए हैं, इनके बारे में आप थोड़ा थोड़ा लिख भी देंगे ना, है ना, तो आपको बहुत अच्छे अंक मिलेंगे, आपका कोई अंक नहीं कटेगा, है ना। तो इस प्रकार से आप यह याद रख लेंगे, ये पूरा डायग्राम बनाना सीख लेंगे, पूरा का पूरा यहाँ पर दिया गया है इस प्रकार से। और यहाँ पे पूरा कंप्लीट कर लेंगे तो आपके पाँच अंक बोर्ड एग्जाम कंप्लीट हो जाएंगे, क्योंकि मैंने ये अंक पाए थे पूरे के पूरे, है ना। मैंने ये पूरा डायग्राम बनाया था और इनके बारे में कुछ लिखा था हेडिंग डाल के, है ना, इनके अंदर, तो वो आप कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद देख सकते हैं मानव के मादा जनन का नामांकित चित्र बनाइए। आठवें नंबर के चैप्टर से ही क्वेश्चन है आपका, जीवों में जनन, है ना, जीव जनन कैसे करते हैं, ऐसी, है ना। मादा जनन कोशिकाओं तथा अंड कोशिका का निर्माण अंडाशय में हो, अंडाशय में होता है। वे कुछ हार्मोन भी उत्पादित करती हैं। लड़की के जन्म से ही के समय ही अंडाशय में हजारों अपरिपक्व अंड होते हैं। यौवनारंभ में इनमें से कुछ परिपक्व होने लगते हैं, है ना। तो ये इसका कुछ यहाँ पे थ्योरी थी। फिर इसके बाद डायग्राम यहाँ पे मोस्टली पूछा जाता है, तो डायग्राम याद रखेंगे आप। ये मादा जनन तंत्र का चित्र दिया गया है, इसे बना लीजिएगा, है ना। तो आपको नामांकन करना भी ज़रूर से सीखना है, है ना। नामकरण करेंगे तो आपका अंक नहीं कटेगा, सीधी बात है। यहाँ पर देख सकते हैं मेंडल ने अपने आनुवांशिकता आपका चैप्टर है नब्बे नंबर का, उससे क्वेश्चन दिया गया है। आनुवांशिकता से क्वेश्चन है मेंडल का, है ना। मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर के पौधे का ही चुनाव क्यों किया, है ना। ऐसी क्या बात थी भैया कि हमें मटर का ही पौधे, मटर का ही पौधा लेना है, उस पर ही हमें अपने जो है प्रयोग करने हैं। मटर का पौधा एक वार्षिक होता है तथा अल्प विकसित जीवन चक्र वाला होता है ना, कि जल्दी हो जाएगा भाई, ज़्यादा बस नहीं लगेंगे, है ना। पौधे आसानी से उगाए जा सकते हैं मटर के, है ना। इसके पुष्प द्विलिंगी होते हैं। स्वनिषेचन के कारण मटर के पौधे समयुग्मी होते हैं। इसके पौधों में अनेक विरोधी लक्षण पाए जाते हैं ना। तो ये मोस्टली ये कुछ कारण थे जो कि देखे मेंडल ने और उसके बाद इस पौधे का ही चयन किया। अनुवांशिकता किसे कहते हैं? तो जन्मधारियों में या जीवधारियों में पीढ़ी दर पीढ़ी विभिन्न लक्षणों के संचरण को अनुवांशिकता कहते हैं, है ना। अनुवांशिकता कहते हैं ना। पीढ़ी दर पीढ़ी जो लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरित होते हैं उन्हें ही हम उन लक्षणों को आनुवंशिक लक्षण कहते हैं, है ना। मनुष्य में लिंग निर्धारण की क्रिया को समझाइए। Very very most important question है, है ना। ये ट्वेल्थ में भी काम आएगा आपको, जो बायोलॉजी लेंगे जो छात्र, है ना, तो अभी से तैयार कर लीजिए। मनुष्य की कोशिका में तेईस जोड़ी या छियालीस गुणसूत्र, तेईस जोड़ी होंगे तो मतलब एक, एक पेयर होगा तो उसमें दो होंगे, है ना। तो तेईस जोड़ी तो उसमें छियालीस गुणसूत्र, संख्या क्या होती है, गुणसूत्र कितने पाए जाते हैं, छियालीस पाए जाते हैं मनुष्य में। और जोड़ी पूछा जाए तो तेईस, है ना। एवं नर एवं मादा में बाईस जोड़ी गुणसूत्र एक समान होते हैं, जिसे ऑटोसोम्स कहते हैं ना। ऑटोसोम्स याद रखिएगा, ऑटोसोम्स कहते हैं ना। नर एवं मादा में एक लिंग जो एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। मादा के लिंग गुणसूत्र एक समान एक्स एक्स होता है, जबकि नर के लिए एक्स तथा एक लिंग गुणसूत्र वाई होता है ना। मादा के लिए क्या होता है, एक्स एक्स, और नर के लिए एक्स वाई, एक एक्स होता है, एक्स वाई, एक वाई होता है ना। यहाँ पे देखेंगे डायग्राम के माध्यम से आप समझ सकते हैं। ये पूरा आपको डायग्राम दिया गया है। ये यहाँ पे मेल का बताया गया है, यहाँ पे ये यहाँ पे आपको फीमेल का बताया गया है, और ये आपको यहाँ पे मेल का बताया गया है ना। तो किस प्रकार से गुणसूत्र होते हैं, क्या बनने की संभावना होती है, ये लिंग निर्धारण की लिंग निर्धारण की मनुष्य में प्रक्रिया होगी। ये डायग्राम रहेगा, बना लीजिएगा।
इसके बाद देख सकते हैं और इसकी थ्योरी लिखी हुई है, नर में एक्स वाई लिंग गुणसूत्र होते हैं जिससे दो प्रकार के शुक्राणु बनते हैं ना, बाईस प्लस एक्स बाईस प्लस वाई, है ना। मादा में एक समान अंडाणु बनते हैं जिसमें बाईस प्लस एक्स गुणसूत्र होते हैं, मादा की बात कर रहा है तो एक्स एक्स इसमें पाए जाते हैं तो सही रहेगा, है ना। इसके बाद देख सकते हैं नीचे, निषेचन के समय यदि अंडाणु में एक्स गुणसूत्र वाला शुक्राणु संयुग्मन करेगा तो संत संतान प्राप्त संतान मादा प्राप्त होती और वाई गुणसूत्र वाला शुक्राणु संयुग्मन करेगा तो वहाँ पे नर प्राप्त होगी, यानी कि लड़का होगा, है ना। तो वाई जो जा रहा है वो नर का होगा तो वहाँ पे नर प्राप्त होगा, है ना। तो जिनकी संख्या अधिक हो जाती है, है ना, जो गुणसूत्र वहाँ पे पहुँच जाता है उस वही यहाँ पे संतान प्राप्ति होती है। इसके बाद देख सकते हैं तो इस प्रकार क्या होता है, मनुष्य में 50% नर तथा 50% मादा संतान पैदा होने की संभावना रहती है ना, कि कुछ कह नहीं सकते कि यही है ना, दोनों की बराबर संभावना होती है यहाँ पे, है ना। तो इस प्रकार इसका ये कम्प्लीटली आपका रहेगा। इसके बाद विद्युत धारा को परिभाषित कीजिए, है ना, विद्युत धारा को परिभाषित कीजिए, इसका एसआई मात्रक क्या है। एकांक समय में चालक तार में प्रवाहित आवेश की मात्रा को विद्युत धारा कहते हैं, इसका एसआई मात्रक एम्पियर होता है ना, एम्पियर एसआई मात्रक याद रखिएगा। अगर आपका खाली स्थान में पूछा गया या फिर किसी प्रकार से ऑब्जेक्टिव में आ गया कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है, तो ये एम्पायर एम्पियर है ना, ये एम्पियर एक वैज्ञानिक थे, उन्हीं के नाम पर ये यहाँ पे मात्रक है ना। कंप्लीट रहेगा आपका। एकांक समय में चालक तार में प्रवाहित आवेश की मात्रा को विद्युत धारा कहते हैं, इसका मात्रक एम्पियर है ना। इसके बाद देख सकते हैं ओम का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट है, दो अंक के लिए बिल्कुल तैयार कर रखिएगा। ओम के नियम अनुसार यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे ताप, लंबाई आदि ना बदली तो उसके सिरों पर लगाया गया विभवांतर उसमें प्रभावित प्रवाहित है ना धारा के अनुक्रमानुपाती होता है ना। अगर किसी चालक है, कोई चालक है, कोई तार है, चालक बोले तो तार है ना, उसकी भौतिक अवस्था, भौतिक अवस्था में भौतिक अवस्था है जैसे कि ताप हो गया, दाब हो गया या लंबाई हो गई, ताप लंबाई है ना, ना बदले, उसकी भौतिक अवस्था में कोई चेंजेस नहीं होनी चाहिए, है ना। उसके सिरों पर लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है ना। उसकी जो सिरे है ना, यहाँ पे विभवांतर लगाया है, यहाँ पे विभवांतर लगाया है, है ना, तो उसमें जो धारा बह रही है ना, इसमें ये जो तार है इसमें जो धारा बह रही है उसके प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, यही ओम का नियम कहता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, शक्ति की परिभाषा लिखिए। शक्ति की परिभाषा कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। बस आपको इतनी याद रखनी है, शक्ति की परिभाषा आपका अगर एक हाथ में है ना, कोई व्यक्ति इकाई समय में कितना कार्य करता है, उस इकाई समय में किया गया कार्य को उस इकाई मान इकाई मान को शक्ति, उस व्यक्ति की शक्ति कहती है, है ना। तो आप मोस्टली इतनी याद रखिएगा और इसका मात्रक याद रखेंगे, बस आपका कोई भी अंक नहीं कटेगा, है ना। तो शक्ति का ऐसे मात्रक जो है वो वाट होता है।
है ना। याद रखिएगा वाट शक्ति का मात्रक जो है याद रखना है। शक्ति का हो गया आपको, अभी मैंने उसका विद्युत धारा का बताया है ना, एम्पियर, याद रखिएगा। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के जो है, चुंबकीय क्षेत्र के रेखाओं के नहीं, चुंबकीय क्षेत्र के तीन गुण लिखिए। तो चुंबक की, चुंबक के बाहर इन बल रेखाओं की दिशा उत्तरी ध्रुव से दक्षिण ध्रुव की ओर तथा चुंबक के अंदर दक्षिण ध्रुव से उत्तर ध्रुव की ओर ये बंद वक्र के रूप में होती हैं, है ना। पहला रह गया। इसके बाद देख सकते हैं यह तीन आपको और गुण लिखे हुए हैं। चुंबकीय बल रेखा के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर चुंबकीय रेखा क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करती है। चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी काटती नहीं है ना, क्योंकि एक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दो दिशा संभव ही नहीं है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र की चुंबकीय बल रेखाएं परस्पर समांतर, समानांतर एवं बराबर दूरियों पर होती हैं। एक समान चुंबकीय क्षेत्र की चुंबकीय बल रेखाएं परस्पर समांतर होती हैं ना, क्योंकि वो एक दूसरे को काटती ही नहीं है तो समांतर होंगी, एक दूसरे एक दूसरे से रिलेट करते हुए, है ना। तो आपको रख, याद रखना है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो होती हैं, बल रेखाएं एक दूसरे को काटती नहीं और काटती नहीं तो मतलब वो परस्पर समानांतर होंगी, है ना, बराबर दूरियों पर होंगी, कभी मिलती ही नहीं है, काटती नहीं है। इसके बाद फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लिखिए। तो ये फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम का यहाँ पे डायग्राम के साथ साथ आपको पूरा थ्योरी दिया गया है, देख सकते हैं। फ्लेमिंग का नियम कहता है, बाएं हाथ का नियम, अपने बाएं हाथ की तर्जनी, तर्जनी मध्यमा, है ना, यहाँ पे बनाया गया है डायग्राम, और अंगूठे को इस प्रकार फैलाइए कि ये तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हों। यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की ओर संकेत करती है तो अंगूठा चालक पर आप आरोपित बल की दिशा की ओर संकेत करेगा। ये यहाँ पे आपको डायग्राम दिया गया है, देख सकते हैं। ये आपका बायां हाथ है, है ना, और ये आपकी तर्जनी है, अंगूठा है, और ये मध्यमा, ये मध्यमा नीचे लटकी है ना, ये ये मध्यमा। तो देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार से यहाँ पे पूरा यहाँ पे बताया गया है, इनका नियम रहेगा और इस पर डायग्राम इसके अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि जब जो तर्जनी होती है उसको चुंबकीय क्षेत्र प्रदर्शित करेगा, धारा नीचे की ओर होगी और बल या गति यहाँ पे, है ना, मध्यमा के अकॉर्डिंग, तो ये रहेगा। इसके बाद देख सकते हैं दृष्ट धारा एवं प्रत्यावर्ती धारा में अंतर बताइए। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका इस चैप्टर से, दृष्ट एवं प्रत्यावर्ती धारा में अंतर। देख सकते हैं इसका प्रवाह एक ही दिशा में होता है दृष्ट का, इसके प्रवाह की दिशा समय के साथ बदलती रहती है, इसका मान सदैव धनात्मक होता है, इसका मान समय के साथ धनात्मक एवं ऋणात्मक होता रहता है। क्योंकि ये एक ही दिशा में जा रही है तो धनात्मक होगी, उसमें कोई मतलब चेंजेस नहीं है। ये समय के साथ बदलती रहती है ना, तो इसमें ऋणात्मक और धनात्मक होना लाजमी है, बनता है, है ना। इसके बाद देख सकते हैं यह सेल या बैटरी डीसी, डीसी है ना, डीसी जनरेटर से प्राप्त की जाती है, यह एसी जनरेटर से प्राप्त की जाती है। जो प्रत्यावर्ती धारा है ना वो एसी जनरेटर से प्राप्त की जा रही है और जो दृष्ट धारा है वो डीसी जनरेटर से प्राप्त की जा रही है। इतना ये एक अंतर याद रखिए एसी डीसी का, है ना। विद्युत चुंबकीय प्रेरण से संबंधित फैराडे के नियम लिखिए, प्रेरण है यहाँ पे, है ना, से संबंधित फैराडे के नियम लिखिए। जब किसी कुंडली से गुजरने, देखिए इनके नियम हैं यहाँ पे देख सकते हैं नीचे फैराडे के, जब किसी कुंडली से गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है तो कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल संपन्न हो जाता है। इसका अस्तित्व तब तक रहता है जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहता है ना। प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। इसके बाद देख सकते हैं फ्यूज़ क्या है, है ना। फ्यूज इसका उपयोग क्यों किया जाता है, इसका उपयोग लिखा हुआ है। तो जब घरेलू परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाता है ना, विद्युत धारा का मान बहुत अधिक बढ़ जाता है या लाइट एकाएक तेज आ गई घर में, है ना, तो फ्यूज तार बहुत अधिक गर्म हो जाता है तथा पिघलकर टूट जाता है। ऐसा होने से घरेलू परिपथ में धारा का प्रवाह रुक जाता है। फ्यूज तार का उपयोग घरेलू परिपथ एवं उपकरणों को जलने एवं क्षति से बचाने के लिए यूज़ किया जाता है फ्यूज को, है ना। जो फ्यूज लगा होता है तो वो हमारे घर में बिजली की समस्याओं से बचने के लिए यूज किया जा सकता है ना। आपके परि परिपथ, अपने घरेलू परिपथ यानी कि धारा का जो परिपथ है और उपकरण है वो ख़राब ना हो, उसके लिए फ्यूज का उपयोग करते हैं। इसके बाद देख सकते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव को समझाइए। लास्ट में आपका चैप्टर है, लास्ट में हमारा पर्यावरण, उसके ही क्वेश्चन है ये ग्रीन हाउस गैसें। ये ग्रीन हाउस गैसें दी गई हैं, सी ओ टू हो गई, एन ओ टू हो गई और कई सारे गैसें हैं ऐसी। और देख सकते हैं वायुमंडल एवं पृथ्वी के बीच कवच के समान परत बना लेती हैं। जो ये गैसें होती हैं ना, ये ग्रीन हाउस गैसें कहलाती हैं। सी ओ टू, एन ओ टू हो गई, मतलब जो ऐसी गैसें हैं कुछ जो वायुमंडल को, हमारे वातावरण को नुकसान पहुंचाती हैं, तो वो ग्रीन हाउस गैसें हैं। वायुमंडल और पृथ्वी के बीच कवच के समान परत बना लेती हैं। यह परत पृथ्वी से निकलने वाली गर्मी को अपने में सोख लेती है, है ना। अगर वो परत बन गई तो यहाँ से जो गर्मी निकल रही है ना वो बाहर नहीं जा पाएगी, उससे रिफ्लेक्ट होकर के वापस पृथ्वी में आएगी और वापस पृथ्वी जब वो बाहर नहीं जाएगी तो यहीं पर रह जाएगी और अंदर चली जाएगी, जी है ना, जिससे वायुमंडल का तापमान जो है बढ़ जाता है। इसी घटना को ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। इसी प्रकार से आपकी ग्लोबल वार्मिंग है, है ना। ग्लोबल वार्मिंग को देख सकते हैं यहाँ पे मानव के अनेक क्रियाकलापों द्वारा ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा में वृद्धि हो रही है, जिससे पृथ्वी का तापमान जो है बढ़ता जा रहा है। पृथ्वी के वायुमंडल में तापमान का बढ़ना ही जो है ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है, है ना। देख सकते हैं इसका आंसर आपको दिया गया है। इसके जो बचाव हैं ग्लोबल वार्मिंग के, देख सकते हैं सी ओ टू का स्तर कम किया जाए, विभिन्न माध्यमों से कूड़ा करकट कम करें, बिजली के उपकरणों के अनावश्यक उपयोग ना करें, हाँ तो वनों का संरक्षण करें, वृक्षारोपण कार्यक्रम चलाया जाए। याद रखिएगा सारे के सारे ये पॉइंट आपके हैं बचाव के ग्लोबल वार्मिंग से। तो ये सारे आपके क्वेश्चन थे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जरूर से जुड़ जाइएगा, क्योंकि इसी प्रकार से हम आपके अन्य सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट करवा देंगे। पिछला वीडियो जिस भी छात्र ने नहीं देखा है ना, जो कि आपका इसी का पार्ट था पहला, जिसमें हमने पहले के 25 क्वेश्चन देखे थे, जो कि सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, जाकर के देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।